है गाइस कैसे हैं आप लोग फुफुली आप लोग फिल्कुल ठीक होंगे और आज हम पढ़ रहे हैं सैट्रस पैरबस सैट्रस पैरबस क्या है इसकली इसका मतलब है और अधर इंग्स एक लेटन वर्ड है इसमें इकनॉमिक्स में हम क्या करते हैं कि जब भी हम किसी चीज का इंपक्ट एकनॉमिक्स नहीं वैसे भी हम किसी चीज का इंपक्ट मालूम कर रहे होते हैं तो हम बाकी चीजों को इक्वल रखते हैं लेट्स से आप देख रहे हैं कि अगर में ज्यादा पढ़ता हूं सही है फॉर एजेंपल पहले आप वन आर पढ़ते थे अब आपने ट चीज नहीं कर रहे हैं सिर्फ टाइम चींज कर रहे हो तो इसका क्या इंपक्ट आया मेरे रिजल्ट पर ना वट आ यह दूइंग से प्रस परप्रस के बाकी सारी चीजें एक्वल हैं यूर जस्ट चैंजिंग दे टाइम सही है इसे तरह लट से मिल्क की बात करते हैं ठीक परचेज होती है तो वो अगर कम हो जाए कोई रिस्ट्रिक्शन आजाए कोई सिटुएशन आजाए तो क्या मिल्क की प्राइस बढ़ेगी और किस हद तक बढ़ेगी लेकिन आप सिर्फ काव को फिलहाल का उसको वो चेंज कर रहे हो बाकी आप एंड डाउन कर रहे हो बाक में सारे सब्सिट्यूट्स रहें फिश, मीट वगेरा और आप चिकन की प्राइस बढ़ाते हो तो क्या लोग कम खरीदना करते हैं चिकन की से अवाइड कर रहे हैं चिकन को या भी भी उसी तरह उतनी डिमांड है उसकी तो यह क्या है आप बाकी चीजे इकुल रख रहे हो आप सिफ उसके प्राइस बढ़ाओगे ठीक है फिचस परबस इस अलाइन प्रेस यह नहीं पर लिया है इन एकनॉमिक्स इच्छ अच्छ इंड एकनॉमिक वर्याबल हैं आद अन अनगर प्रवाइबल रमें द सेम क्या है क्या है क्या आप देखना चाते हो कि एक वर्याब क्या होता है आप एफेक्ट देख रहे हो जैसे कि हमने एक्जामपल में देखा और यह विडियो आपको समझा है तो मेक्षर तो इस वीडियो अप्सक्राइब करें शेयर करें और यह विल सी यू गाइस इन में नेक्स्ट वीडियो बाई गाइस